आठ सुत्री मांग को लेकर अनिश्चित कालिन हर्ताल पर बैठे राजसु पटवारी संग का आज 11 दिन भी प्रदर्शन जारी राजे सो पटवारी संग 36 गड़ के बेनर तले बीते ग्यारा दिन से आठ सुतरी मांग को लेकर दुर के मानस भवन के पास अनिस्चित कालिन हर्ताल कर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं इसमें वे अपनी मांगों को जयस ठहराते हुए राजी के मुख्यमंत्री हुपेश बगिल तक लगातार अपनी आवास पहुझाने का भी प्रयास कर रहे हैं इसी कड़ी में कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन के प्रदिकारी ने भी राजी सोपटवारी संकी मांग को जयस बताते हुए उनका समर्थन दिया साथी मुख्य मंत्री से इनकी जायस मांगों को पूरा करने आफ़ान किया इस सम्मन में प्रदिकारियों ने प्रतिक्रिया दी जायज मांग है जिसको लेकर के हमारे साथी काफी आज 10 दिन हो गया लगातार अंदूलन पे है और यह देखें कि प्रदेश फैटेशन हमारे समयुजग स्री कमल वर्म जी हमारे संभाग प्रभारी स्री राजेश चटर जी इनके नेतिक्तों में पूरे प्रदेश में हमारे अधायज मांगों को समर्तन देने के लिए हमने नीठी सी इसक्रदी में आज रहाए उसे उते प्रदेश भारे साथिए के बह्ते हैं में हम सरकार मुख्य मंतरी जीन्या कमिटी बनाया है है मुख्य मंतरी upright चाहिए वे बुट्र कमरप्रिस लिए सब्सक्राइब करना कि आद मिला है महिंगाई बत्ता सरकार को देना चाहिए नहीं दे रहे हैं एक चारे सरकार को साथ वेतन में देना चाहिए वो नहीं मिल रहे हैं इसके अलावा पट्वारी साथियों के इस बात को लेके बड़ा दुख है कि जो स्टेशनरी किनका व्य होता है उसके लिए सरकार का कोई ग्रांट देनी आ रहे है तो आखिर आदमी कोई भी विक्ति कपतक अपने घर से पैसा लगा के काम करेगा इससे बुनियादी बाते हैं आपके जैनल के मादियों से बताना चाहता हूँ प्रभाव तो हर अंदॉलन में पड़ता है अगर हमारा पट्वारी साथी अपने कारणफे में नहीं है तो क्रिशी के छेत्र में नुकसान है हर जगा जो प्रशी runners प्रदेस भर में बन रहा है मानि मुख्यमंतरी से अम बात करने में क्या बुरा ही है आईएस अधिकारियों के बात में अगर मानी मुख्यमंत्री चलेंगे तो मुख्यमंत्र जी के साथ साथ बात को भी समझना पड़ेगा कि चुनाओं उनको लड़ना आईएस को नहीं लड़ना है चुनाओं के समय हमारे जिन जनप्रदियों को हम समर्थन करते हैं जिनका हम बात करते हैं उनको समझना पड़ेगा कि चुनाओं के समय वो हमारे पास आते हैं आईएस के पास नहीं जाएंगे हम भी बहुत बड़े वोट बैंक है हमारे योत्रे बटवारी साथी बैटे हैं या आप इनसे देख लो कितने लोग किसान हो हाथ उड़ा सब सब किसान है 28 लाग अगर प्रदेश का किसान है तो 70-80% हमारे कर्मचारी भी उस परिवार में जुड़े हुए हैं इस बात को समझाना चाहता हूं कि मान तो उनका सोच अच्छा है बहुत कुछ अच्छा है लेकिन समय निकाल के अपनों के दर्द को समझना बहुत बड़ा जादा जरूरी है भेट मुलाकास्त में अपनों से अपनी बात करना जादा जरूरी है किसको क्या तकलीफ है वो जादा जरूरी है मैं आप लोगों के आ पूरे प्रांद के पूरे पटवारी बैठे हुए अपनी इस मांग को लेकर अनिस्टित काली नहरताल पर कामकाज बिल्कुल बंध है पूरे 36 गड़ में कामकाज बंध है पूरे किशान हलाकान है सरकार फिर भी हमारी मांगों की अंदेखा कर रहे हैं अभी तक कोई साल पर डटे रहेंगे ग्रैने सीन निउस के लिए दुरुग से नसीम फारुकी के रिपोर्ट